हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं Financial Accounting. Financial Accounting के अंदर अभी हमारा चैप्टर चल रहा है Consignment Account. Consignment Account का आज का लेक्चर नंबर फोर है, पार्ट नंबर फोर है। I hope आपने वो तीन पार्ट शुरू के अच्छे से देख लिए होंगे, तो आज का लेक्चर आपको अच्छे से और ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। ठीक है, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप ज़रूर देखिए जाके, उन लेक्चर्स के लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। देखिए, सबसे पहले आज का जो टॉपिक है Consignment Account का वो है लॉस और अनसोल्ड स्टॉक से रिलेटेड। क्योंकि नॉर्मल क्वेश्चन तो हो जाते हैं, लेकिन आगे के जो क्वेश्चंस होते हैं ना उसमें क्या होता है, एबनॉर्मल या नॉर्मल लॉस कैलकुलेट करना होता है और उसके बाद में फिर अनसोल्ड स्टॉक कैलकुलेट करना होता है। ओके, तो सबसे पहले मैं लॉस के बारे में बात कर देता हूँ। लॉस जो होते हैं Consignment Account के अंदर जो हानि होती है वो दो तरह की होती है। ये लॉस ऑफ स्टॉक हो, स्टॉक की बात कर रहा हूँ, है ना, क्योंकि कंसाइनमेंट में एजेंट को जब स्टॉक भेजते हैं तो दो तरह के लॉस होने की संभावना होती है। एक होता है नॉर्मल लॉस, ठीक है, इस नॉर्मल लॉस को हिंदी में सामान्य हानि बोलते हैं। हिंदी मीडियम वाले बिल्कुल मेरे सारे लेक्चर अटेंड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ी बहुत तो अकाउंट्स, अकाउंट्स के अंदर इंग्लिश चलती है, ठीक है, कोई हार्ड लैंग्वेज यहाँ पर नहीं, इंग्लिश कोई सिखा नहीं रहे हैं आपको, है ना। तो एबनॉर्मल लॉस, तो दो तरह के लॉस हो सकते हैं कंसाइनमेंट में, जब एक कंसाइनर किसी कंसाइनी को गुड्स सेंड करता है अपने एजेंट को बेचने के लिए, सामान्य हानि। और आज मैं जो आपको फॉर्मूलाज वगैरह बताऊंगा ये आप क्वेश्चन में लगाएंगे ना तो आप बिल्कुल बहुत ही आराम से अनसोल्ड स्टॉक और एबनॉर्मल लॉस या नॉर्मल लॉस कैलकुलेट कर पाएंगे। सामान्य हानि वो होती है जो नेचुरल होती है, नेचर ऑफ प्रोडक्ट, उस प्रोडक्ट का नेचर ऐसा ही है कि इतना लॉस तो होगा ही होगा। जैसे बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जिनका वजन कम हो जाता है क्योंकि उनका नेचर ही ऐसा है। बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जिनका नेचर ही ऐसा है कि थोड़ी बहुत तो टूट फूट उनमें चलेगी। जैसे अगर आ, ग्लासेस वगैरह बनाते हैं तो उसमें थोड़े बहुत तो नुकसान होगा ही होगा क्योंकि वो टूटने फूटने वाला प्रोडक्ट है। तो अगर उस प्रोडक्ट की, उस गुड्स की नेचर ही ऐसा है कि उसमें कुछ लॉस तो होगा ही होगा, भले कितना ही कर लो होगा ही होगा, तो उसको नॉर्मल बोलते हैं। नॉर्मल इसलिए क्योंकि वो होगा, आप नहीं, आपके जैसा कोई भी दूसरा भी उस व्यापार को कर रहा है तो उसको भी वो होगा ही होगा। या तो वजन कम हो गया, या कोई थोड़ी बहुत टूट फूट हो गई, या गैस है तो थोड़ी लीकेज हो जाएगी, है ना, तो वो तो वो नॉर्मल लॉस होता है, ठीक है। अब नॉर्मल लॉस जब हो जाता है ना तो केजी में या क्वांटिटी में कुछ ना कुछ जो स्टॉक होता है वो रिड्यूस हो जाता है। अब स्टॉक तो रिड्यूस हो गया, क्वांटिटी कम हो गया, या उसका जो वजन है वो तो कम हो गया, अब वजन कम हो गया लेकिन अभी भी पैसा उसकी कॉस्ट उतनी की उतनी, तो पर यूनिट कॉस्ट इंक्रीज हो जाती है। ठीक है, मैं बताता हूं इसमें क्या होता है। जो नॉर्मल लॉस निकालने का जो फॉर्मूला वो बड़ा सिंपल है। आप क्या कीजिए, जो अनसोल्ड स्टॉक अगर निकाल रहे हैं, नॉर्मल लॉस निकाल रहे हैं, तो नॉर्मल लॉस की अलग से कोई एंट्री नहीं करनी। सबसे पहले इसकी कोई अलग से जनरल एंट्री नहीं होती, इसको कहीं पर भी डेबिट या क्रेडिट नहीं करना होता, इसको Consignment Account में भी नहीं दिखाना होता है, इसका एडजस्टमेंट अनसोल्ड स्टॉक में ही होता है। तो अगर नॉर्मल लॉस हुआ है तो उसका कहाँ एडजस्टमेंट करना है? ओनली अनसोल्ड स्टॉक में। और कैसे करना है? जब आप अनसोल्ड स्टॉक को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, तो कैसे करेंगे? आप ले लीजिए टोटल कॉस्ट, ठीक, उसके बाद डिवाइड कर दीजिए टोटल यूनिट का, टोटल यूनिट, और जब टोटल यूनिट आप ले या टोटल क्वांटिटी ले तो उसमें नॉर्मल लॉस वाली जो यूनिट है, यूनिट ऑफ नॉर्मल लॉस, उसको लेस कर दीजिए, units of normal loss. Normal loss का अमाउंट नहीं, नॉर्मल लॉस कितना किलो में हुआ या कितनी क्वांटिटी में हुआ वो लेस कर दीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए units of unsold stock. For example के लिए मैं अगर आपको बताऊं, मान लेते हैं कोई एक कंपनी है, ठीक है, <coughs> सॉरी, उसने जो है गुड सेंड किया, जो गुड सेंड उसने टोटल किया उसकी कॉस्ट है वन लाख रुपीज, <clears throat> ठीक है, कुछ ऐसा ले लेते हैं जो हमारे काम आ जाए, नब्बे हज़ार ले लेते हैं, नाइन्टी थाउजेंड यूनिट, ठीक है, और नब्बे हज़ार उस टोटल कॉस्ट है जो यूनिट सेंड करी है कंसाइनर ने कंसाइनी को, ठीक है, और जो क्वांटिटी है वो है टेन थाउजेंड यूनिट, कितनी है? टेन थाउजेंड। तो पर यूनिट कॉस्ट कितनी आ रही है? नौ रुपये आ रही है। अभी पर यूनिट कॉस्ट कितनी आ रही है? नौ रुपये, क्योंकि नॉर्मल लॉस वगैरह कुछ है नहीं, ऐसे ही समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। नाइन रुपीज़ आपको पर यूनिट कॉस्ट दिख रही है, ओके। बट अगर यहां पर ऐसा हो तो कैसा कि सर नाइन्टी थाउजेंड तो कॉस्ट वो तो ठीक है, लेकिन यूनिट जो है वो नॉर्मल लॉस की वजह से कम हो गई, यानी कि दस हज़ार यूनिट जो थी उसमें कुछ लॉस हो गया, कितने का मान लेते हैं, कुछ लॉस हो गया, टेन परसेंट हो गया। मैं एग्जाम्पल के लिए कैलकुलेशन सही आए उसके लिए मैं मान लेता हूँ कि हज़ार रुपये का, हज़ार क्वांटिटी का लॉस हो गया। उसका गुड्स का नेचर ही ऐसा है कि इतना लॉस दस परसेंट होता ही होता है, ओके। तो अब यहाँ पर total unit minus normal loss of unit, वो कितना हो गया वन थाउजेंड यूनिट, तो अब कितना बच गया नाइन थाउजेंड। अब आप पर यूनिट कॉस्ट निकाल के देखिए कितनी आ रही है, टेन रुपीज। समझ में आ रहा है? तो जो लॉस हुआ उसकी वजह से पर यूनिट कॉस्ट क्या होगी, इंक्रीज। इससे पहले जब लॉस नहीं हुआ था पर यूनिट आ रहा था नौ रुपए, Ninety thousand divide by ten thousand, हज़ार का लॉस हो गया यूनिट का, हज़ार यूनिट खराब हो गई उसके नेचर की वजह से, नॉर्मल लॉस है, सब गुड्स में ऐसा ही होता है, हम ऐसे नेचर प्रकृति का गुड्स यूज़ करते हैं। तो वन थाउजेंड हटा दिया तो अब कॉस्ट बढ़ के कितनी होगी, दस रुपये। जो वो हानि हुई है उसकी वजह से कॉस्ट बढ़ जाती है, क्योंकि अब ये जो है माल महंगा हो गया क्योंकि इसमें इतना नुकसान होता है। ओके, और मान लेते हैं हमारी अनसोल्ड स्टॉक जो है उसकी यूनिट जो है, मतलब ऐसा गुड्स जो टोटल वहां से मान लेते हैं दस हज़ार का गुड्स सेंड किया था हमने कंसाइनर को, हज़ार रुपये का नॉर्मल लॉस हो गया, बच गया नौ हज़ार। उसमें से मान लेते हैं छः हज़ार का गुड्स जो है वो कंसाइनर ने कंसाइनी ने सेल कर दिया, तो स्टॉक कितना बच गया तीन हज़ार का, वो तीन हज़ार मल्टीप्लाई कर दो, तो टेन मल्टीप्लाई बाय थ्री थाउजेंड कितना हो गया थर्टी थाउजेंड। ये तीस हज़ार रुपये क्या आ गया, अनसोल्ड स्टॉक, अनसोल्ड स्टॉक। तो नॉर्मल लॉस जब होता है तो उसको अनसोल्ड स्टॉक के अलावा और कहीं भी उसको शो नहीं करना होता है, उससे केवल और केवल जो आपकी कॉस्ट है टोटल यूनिट की या पर यूनिट की, सॉरी पर यूनिट जो कॉस्ट है वो इंक्रीज हो जाती है, और पर यूनिट कॉस्ट इंक्रीज होने की वजह से आपका जो है आ, जो अनसोल्ड स्टॉक है उस पर प्रभाव उसका पड़ता है। ओके, तो ये हो गया नॉर्मल। अब आ जाते हैं हम एबनॉर्मल लॉस। अगर एबनॉर्मल लॉस हो तो क्या, तो एबनॉर्मल लॉस दो तरीके से हो सकते हैं, ठीक है, आपको अच्छे से दिख रहा होगा I hope, ठीक है। हाँ, एक कौन सा, एक एबनॉर्मल लॉस हो, होता है loss in transit, loss in transit, रास्ते में हानि, और एक होता है लॉस इन गोडाउन, ठीक है, लॉस इन गोडाउन। सबसे पहले एबनॉर्मल लॉस जो होता है वो लापरवाही की वजह से होता है, गुड्स का कोई ऐसा नेचर वेचर कुछ नहीं है, लापरवाही करी उसकी वजह से हो गया। लापरवाही कहाँ हुई हो सकती है, एक तो कंसाइनर जब गुड्स सेंड कर रहा था कंसाइनी को, तो रास्ते में कहीं एक्सीडेंट वगैरह हो गया लापरवाही की वजह से, ठीक है, जो ट्रक ड्राइवर था दारू पी के चला रहा था, ट्रक ठोक दिया, तो लापरवाही है ना ये। अगर दारू नहीं पीता सीधा सीधा जाता तो लॉस होता ही नहीं ऐसे। और या फिर गोडाउन में कोई ध्यान नहीं रखा, चोरी हो गई, चौकीदार आया नहीं, चोरी हो गई, या फिर आग लग गई, किसी ने बम फोड़ दिया अंदर, ठीक है, बम मतलब सूतली बम, ओके, हाँ, तो लॉस इन गोडाउन या लॉस इन ट्रांजिट, तो ये जो होता है ये एबनॉर्मल लॉस होता है, और इस एबनॉर्मल लॉस की अकाउंटिंग होगी और इस लॉस को हम Consignment Account में दिखाएंगे। और इसकी जो जनरल एंट्री होती है वो होती है abnormal loss account debit, abnormal loss account debit, क्योंकि लॉस है तो डेबिट होगा as per nominal rule, class eleventh में पढ़ते थे हम नाममात्र नियम, और टू कर देंगे Consignment Account, इसको हम Consignment Account में ट्रांसफर कर देंगे, तो Consignment Account के बाय साइड में चला जाएगा ये, ठीक है, ओके।
अगर इंश्योरेंस वगैरह करा रखा है तो उसका भी ट्रीटमेंट होता है, ठीक है। वो जो इंश्योरेंस कंपनी से पैसा मिलेगा वो आ जाएगा, bank account debit to consignment, bank account debit to insurance company कर देंगे और एबनॉर्मल लॉस को खत्म कर देंगे यहाँ से, उसका अलग से ट्रीटमेंट होता है। लेकिन आप अभी इतना समझिए, पहले हम कैलकुलेशन देखते हैं। अगर लॉस इन ट्रांजिट हुआ है तो हम सबसे पहले अनसोल्ड स्टॉक पे इसका क्या प्रभाव पड़ेगा और एबनॉर्मल लॉस का अमाउंट कैसे कैलकुलेट करेंगे वो देखिए। सबसे पहले आपको क्या लेना है, goods sent on consignment, consignment पे कितना गुड्स भेजा, ठीक है। अगर आपको अच्छे से शो नहीं हो रहा है तो मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, ठीक है। एक सेकंड दीजिए मुझे, वन सेकंड बस इसको, क्योंकि मैं नाइट में शूट कर रहा हूँ ना आज, तो कोई स्टूडेंट या जो स्टाफ है वो कोई है नहीं, मैं अकेला हूँ, तो फिर आज मुझे ही एडजस्टमेंट करना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है। पर मैं अकेला कहाँ हूँ, आप लोग भी तो हैं। यस सर, ठीक है, ओके। अभी बड़ा बिंदास है, अब देखना इसको। हाँ जी, तो अब थोड़ा सा मैं बड़ा बड़ा दिखूंगा, लेकिन मुझे नहीं देखना है या कॉन्सेप्ट को देखना है, ठीक। तो loss in transit, goods send to consignment, कितना गुड्स सेंड किया कंसाइनमेंट पे वो ले लीजिए, ठीक है। इसको थोड़ा और अच्छे से लिखते हैं। हाँ, goods sent on consignment, total कितना गुड्स सेंड किया कंसाइनमेंट पे वो ले लीजिए। मैं ऐसे एग्जांपल के लिए ले रहा हूँ एक लाख रुपए का, ठीक है। इसमें ऐड कर दीजिए कंसाइनर के एक्सपेंस, कंसाइनर के एक्सपेंस ऐड करने हैं, कंसाइनर एक्सपेंस जो ऑनर है उसके खर्चे ऐड कर दीजिए। मान लेते हैं वो खर्चे हैं बीस हजार के, तो अब गुड्स की कॉस्ट कितनी होगी, एक लाख बीस हजार। अब आप यहां पर normal loss calculate, abnormal loss, loss in transit calculate भी कर लीजिए और उसके अलावा लेस भी कर दीजिए यहां से सीधा। कैसे, तो यहां से मैं लेस कर दूंगा तो अनसोल्ड स्टॉक निकालने में बड़ी आसानी हो जाएगी। मैं लेस क्या कर दूंगा, loss in transit, loss in transit. अब लॉस इन ट्रांजिट कैसे निकालना, आपको टोटल कॉस्ट लेनी है, ये वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड जो यहाँ तक आई है, ये वाली, ठीक है, ये वाली कॉस्ट। इसमें कंसाइनी के एक्सपेंस नहीं जुड़े क्योंकि अभी तक गोडाउन तक माल पहुंचा ही नहीं, उससे पहले ही बीच में रास्ते में, लॉस इन ट्रांजिट मतलब रास्ते में, रास्ते में, ठीक है, लॉस इन ट्रांजिट, तो रास्ते में ही गुड्स का लॉस हो गया, ठीक है। तो एक लाख बीस हज़ार और टोटल क्वांटिटी जो थी हमारी मान लेते हैं वो थी दस हज़ार और लॉस जो हुआ है एबनॉर्मल वो हुआ है हंड्रेड का। अब देखिए यहाँ पर इसको कैलकुलेट करेंगे तो एक लाख बीस हज़ार टोटल गुड्स की कॉस्ट आ गई, टेन थाउजेंड टोटल यूनिट थी और हंड्रेड यूनिट लॉस हो गई ट्रांजिट में, तो लॉस हो गया बारह सौ का।
ये बारह सौ लेस कर देंगे यहाँ से। तो ये क्या क्या किया आपने, यहाँ ले ली कॉस्ट, यहाँ ले लिया टोटल यूनिट, और यहाँ ले लिया unit of loss in transit, जो रास्ते में लॉस हुआ उसकी यूनिट ले ली, ठीक है। आप ये साथ साथ में नोट भी कर सकते हैं, ठीक है, आपकी बड़ा हेल्प करेगा ये। माइनस कर दीजिए ट्वेल्व हंड्रेड, तो आ गया one lakh eighteen thousand eight hundred. अब हम इसमें क्या करेंगे, कंसाइनी के एक्सपेंस ऐड कर देंगे, कंसाइनी एक्सपेंसेस। लेकिन कंसाइनी के भी कौन से एक्सपेंसेस, गोडाउन के नहीं, गोडाउन को छोड़कर उससे पहले के सारे एक्सपेंसेस, ठीक है, उसको अनावर्ती खर्चे बोलते हैं, वो रिकरिंग एक्सपेंस जो होते हैं वो ऐड करने होते हैं। उसमें जो रास्ते के खर्चे होते हैं, कंसाइनी के गोडाउन तक पहुंचने के जो खर्चे होते हैं वो गोडाउन रेंट वगैरह हम नहीं लेते हैं, बाकी कंसाइनी के सारे एक्सपेंस लेते हैं। ये पार्ट नंबर थर्ड में मैंने आपको बताया था। तो मान लेते हैं कंसाइनी के जो एक्सपेंसेस हैं, ठीक है, वो है छः हज़ार दो सौ रुपये के, एग्जाम्पल के लिए मैं राउंड ऑफ कर रहा हूँ इसलिए। तो अब आपका टोटल हो जाएगा एक लाख पच्चीस हज़ार, ये हो गई आपकी टोटल कॉस्ट, दिख रहा है आपको अच्छे से? ओके, ये टोटल कॉस्ट हो गई। अब अनसोल्ड स्टॉक कैसे निकालेंगे बताएं। देखो अनसोल्ड स्टॉक, अनसोल्ड स्टॉक मैं निकाल देता हूँ यहाँ पर, फिर हटा दूंगा, ठीक है, आप लिख देना साथ साथ में, ओके। अनसोल्ड स्टॉक कैसे निकालेंगे, ये one lakh twenty five thousand ले लो टोटल कॉस्ट, ठीक है। टोटल यूनिट कितनी, यूनिट थी टेन थाउजेंड, बट उसमें से हज़ार का तो हो गया कौन सा लॉस, लॉस इन ट्रांजिट, तो वो टेन थाउजेंड में से वन थाउजेंड लेस हो जाएगा और मल्टीप्लाई कर देंगे जो बिना बिके रह गई, अनसोल्ड है ना, अनसोल्ड, वो अनसोल्ड कितनी रह गई अब पता नहीं सर हमें, तो मैं बता देता हूँ। टोटल टेन थाउजेंड थी, वन थाउजेंड का लॉस हो गया, अगर नॉर्मल लॉस हो गया तो भी लेस कर देंगे, पर ये तो लॉस इन ट्रांजिट है। नौ बज गई, उसमें से मान लेते हैं सिक्स थाउजेंड उसने सेल कर दी, तो कितनी बच गई, थ्री थाउजेंड, तो यहाँ ले लो थ्री थाउजेंड। अच्छा लॉस इन ट्रांजिट कितना है, हंड्रेड, ये सॉरी सॉरी टेन थाउजेंड थी, उसमें से हंड्रेड लॉस इन ट्रांजिट है, वन थाउजेंड नहीं है, ठीक है, हंड्रेड का लॉस हो गया, तो टेन थाउजेंड में से हंड्रेड चला गया तो बच गया नौ हज़ार नौ सौ। और मान लेते हैं इसमें से छः हज़ार नौ सौ सेल कर दी, बेच दी, तो किसने, कंसाइनी ने, तो पीछे कितनी बच गई, तीन हज़ार, तो वो तीन हज़ार यहाँ ले लेंगे, थ्री थाउजेंड। अब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, अनसोल्ड स्टॉक आ जाएगा। तो one lakh twenty five thousand divide by nine thousand nine hundred और मल्टीप्लाई बाय थ्री थाउजेंड, तो आ गया ये अनसोल्ड स्टॉक थ्री एट सेवन एट। ये क्या आया, अनसोल्ड स्टॉक आया।
तो समझ गए, लॉस इन ट्रांजिट के केस में क्या करना है। सबसे पहले गुड्स सेंड टू कंसाइनमेंट वो ले लेना है, ऐड कर देने हैं किसके खर्चे, कंसाइनर के एक्सपेंसेस। फिर लॉस इन ट्रांजिट को क्या कर देना है, कैलकुलेट करके लेस कर देना है। लॉस इन ट्रांजिट कैसे कैलकुलेट होगा, 1,20,000 ले लो, टोटल यूनिट ले लो और लॉस कितना हुआ रास्ते में वो ले लो, उसकी यूनिट ले लो, उसको लेस कर दो। अब जो आया उसमें कंसाइनी के एक्सपेंसेस जोड़ दो, फिर जो टोटल कॉस्ट आई वो ले लो और नीचे total unit minus loss in transit की unit multiply by unsold stock की यूनिट, तो आपका अनसोल्ड स्टॉक आ जाएगा। तो अनसोल्ड स्टॉक भी Consignment Account के बाय साइड में चला जाएगा 37878, और जो लॉस इन ट्रांजिट हुआ है वो भी Consignment Account के क्रेडिट साइड में बाय साइड में चला जाएगा, वो 1200 रुपये। ओके, हटा दूं इसको, आपने लिख दिया होगा, नहीं लिखा है तो पोज करके लिख देना, क्योंकि अब मैं नेक्स्ट करा रहा हूं आपको। नेक्स्ट क्या करा रहा हूं, नेक्स्ट करा रहा हूं मैं आपको ये, सॉरी डस्टर पता नहीं कहाँ रख दिया। ओके चलो आज से ही कर देते हैं आप लोगों के लिए। अब करा रहा हूं मैं आपको लॉस इन गोडाउन। अगर लॉस इन गोडाउन हो तो सर, लॉस इन गोडाउन हो तो गुड सेंट ऑन कंसाइनमेंट लो, ठीक है। अब इसमें अमाउंट नहीं लिख रहा हूं, सीधा बता रहा हूं। इसमें ऐड कर दो कंसाइनर के expense, consignor expense, okay. Add कर दो कंसाइनी के एक्सपेंस, हाँ जी, क्योंकि अभी गोडाउन में गुड्स पहुंच चुका है तो कंसाइनी ने भी उस गुड्स के ऊपर खर्चे किए हैं, वो भी ऐड कर दो, वो भी उस गुड्स की कॉस्ट हो गई, तो आ जाएगी टोटल कॉस्ट यहां पर। अब आप जो है लॉस इन गोडाउन कैसे निकालोगे, लॉस इन गोडाउन कुछ नहीं करना, बिल्कुल सिंपल है, आपको ये टोटल कॉस्ट ले लेनी है, नीचे टोटल यूनिट ले लेनी है, टोटल यूनिट माइनस लेस कर देना है जो एबनॉर्मल लॉस है, ए एल लिख रहा हूं मतलब एबनॉर्मल लॉस, कौन सा एबनॉर्मल लॉस इन गोडाउन, और मल्टीप्लाई कर देना है यूनिट ऑफ सॉरी सॉरी आपको लॉस इन गोडाउन निकालना है ना, तो टोटल कॉस्ट ले लो, टोटल यूनिट ले लो और मल्टीप्लाई कर दो unit units of abnormal loss, कितने यूनिट का एबनॉर्मल लॉस हुआ है, ठीक है। तो इससे आपका लॉस इन गोडाउन आ जाएगा। अब आपको निकालना अनसोल्ड स्टॉक, ठीक है, अनसोल्ड स्टॉक वो कैसे निकालेंगे, आप क्या कीजिए, आपको क्या करना है, देखो सबसे पहले आप टोटल कॉस्ट ले लीजिए, टोटल कॉस्ट उसमें से लेस कीजिए, जैसे उस, इससे पहले जो हमने निकाला लॉस इन ट्रांजिट, वो टोटल कॉस्ट में से लॉस इन ट्रांजिट 1200 हमने पहले ही लेस कर दिया था, यहाँ अभी तक किया नहीं है, देखो कहीं नहीं किया है। तो उस टोटल कॉस्ट में से ये जो लॉस इन गोडाउन हुआ है, लॉस इन गोडाउन का जो अमाउंट आया है यानी कि एबनॉर्मल लॉस कितना हुआ आपको वो लेस कर दीजिए अमाउंट में। तो कॉस्ट में से एबनॉर्मल लॉस लेस करना है और टोटल यूनिट में से एबनॉर्मल लॉस की यूनिट लेस कर देनी है। और उसके बाद अनसोल्ड स्टॉक की जो यूनिट है, अनसोल्ड स्टॉक की जो यूनिट है उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आ जाएगा आपका अनसोल्ड स्टॉक। तो इस तरीके से थोड़ा सा आप इसके ऊपर प्रैक्टिस करेंगे और दिमाग लगाएंगे तो 100% आपको बहुत अच्छे से समझ भी आएगा। और ये फॉर्मूला, अगर आप ये फॉर्मूला जो मैंने बताए हैं इसको यूज़ करेंगे तो इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और आई होप आपको अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर और आगे करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much. Like, share, subscribe and support करते रहिए। आपका सपोर्ट बहुत मिल रहा है। जल्दी हमारे 50,000 सब्सक्राइबर भी होने वाले हैं, उसके लिए आपको thank you so much. Bye bye, thanks.